हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आपका Delhi Bytes में। हम आज डिस्कस करने वाले हैं जो 20 तारीख 20 अगस्त को सीटेट हुआ है उसके बारे में। तो चलिए बिना किसी देर के सीडीपी के क्वेश्चंस को डिस्कस करना शुरू करते हैं। इस बार का सवाल देख करके बहुत ही अच्छे सवाल आए हैं, जिन्होंने थोड़ा पढ़ रखा है अच्छे से वो आराम से कर ले जाएँगे, और जिनके पास वो ट्रिक्स की टेक्निक है वो बिल्कुल इसको 30 आउट ऑफ 30 स्कोर कर जाएँगे। इस बार का पेपर कुछ यूँ सेट किया हुआ है। चलिए शुरू करते हैं। देखो, पहला ही सवाल एजर्शन रीजंस है कि पहली चीज क्या है कि क्रिटिकल थिंकिंग बच्चों के अंडर हमें इनबिल्ट करना है, तो ऐसे में क्या कर सकते हैं, तो उसका दे रखा है कि should expose them to diverse situation and differing perspective. अलग अलग उन्हें विविध परिस्थितियों और विभिन्न दृष्टिकोण से अवगत कराना चाहिए, जिससे कि बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होती है। तो बिल्कुल सही बात है कि ये ऐसे ही होना चाहिए। तो ये तो हमारा ट्रू हो गया। अब बारी है रीजन की। तो रीजन में क्या बता रहा है कि student learn and enrich their abilities to think critically and creatively as they engage in conversations across differences. उनके बहुत सारे जब डिफरेंसेस होते हैं तब जब वो कॉन्वर्सेशंस करते हैं तो उनको ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। तो सही बात है, डिफरेंसेस यही वो डिफरेंसेस हैं जिसके बारे में बात हो रही है कि डिफरेंट पर्सपेक्टिव दिखाएँगे तो बच्चों को ज़्यादा समझ में आएगा। तो क्या हम कह सकते हैं कि ये दोनों बिल्कुल सही है? तो यहाँ देखो ये ऑप्शन उल्टे हुए हैं, तो इनको ध्यान से लगाने की ज़रूरत है। तो इसका आंसर क्या होगा? That would be fourth. A and R are true and R is correct explanation of A. चलिए आगे बढ़ते हैं कि प्राइमरी गोल लर्निंग का क्या होना चाहिए। Primary goal of learning should be, तो एक चीज ध्यान रखना, मेमोराइजेशन यूज नहीं करते हैं, कॉम्पीट हम नहीं करते हैं कि कॉम्पीटिंग नहीं होना चाहिए, कंपटीशन बिल्कुल नहीं होना चाहिए, और रोट इस वर्ड की वजह से अगेन ये ऑप्शन नहीं होगा। और जैसे ही हमने देखा है यहाँ पे, जैसे ही हम देखेंगे कि ये यहाँ पे दे रखा है डेवलपमेंट ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग, तो बस इसी को हम आंसर लगाएँगे कि समालोचनात्मक चिंतन का विकास करना ही अधिगम का प्राथमिक लक्ष्य है। पहला प्राइमरी गोल यही है कि क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप हो जाए, क्योंकि क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करते समय अभी पहले प्रश्न में बता रखा है डिफरेंट पर्सपेक्टिव को हम कंसीडर करते हैं। Now next question is about कि variability in learning style of student, जो चेंजेस होते हैं उनको कैसे देखना चाहिए। तो बैरियर और हिंड्रेंस देखना चाहिए, तो बिल्कुल भी नहीं, बैरियर हिंड्रेंस नहीं देखना चाहिए, शुड not be taken, अब नॉट पे दे रखा है तो अगेन ये भी नहीं होगा। Should be values and seen as reflection of human diversity, सही बात है, इसको महत्वता देनी चाहिए, समझना चाहिए और मानव विविधताओं को समझ करके उसी के प्रतिबिंब के रूप में देखना चाहिए। अगला सवाल है कि चिल्ड्रन को बहुत अच्छे से, यानी बच्चों को सबसे प्रभावी ढंग से तब सिखाया जा सकता है या तब वो ज्यादा सीखते हैं जब कोई भी चीज़ रैशनल से इंपेरिकल जाती है तो देखो रैशनल होता है जिसको कि हम तर्क संगत है और इंपेरिकल जो अनुभवजन्य होता है, तो ये इस प्रकार नहीं होता, रादर अनुभवजन्य से तर्क संगत जाता है चीज़, ठीक है। कॉम्प्लेक्स टू सिंपल, ये समझ में आ रहा होगा तुमको कि A square plus B square का होल स्क्वायर हम बच्चे को टू क्लास में याद नहीं करा सकते, रादर हम टू क्लास में टू प्लस थ्री कैसे होगा या ट्वेल्व प्लस थर्टी वन कैसे हम ऐड करेंगे, हम इस बारे में ज़्यादा अच्छे से समझा पाते हैं। तो क्या होता है, सिंपल से कॉम्प्लेक्स जाने की बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फिर क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट टू कॉन्क्रीट, आप परेशान हो सकते हो कि एब्स्ट्रैक्ट हो सकता है, तो सोच पहले हमारी मूर्त होती है, बाद में अमूर्त सोच आती है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, जेनरिक टू स्पेसिफिक। हम पहले जनरल से शुरू करते हैं और स्पेसिफिक पर ले जा करके छोड़ देते हैं। तो जनरलाइज्ड तरीके से हम पढ़ना शुरू करते हैं और स्पेसिफिक टाइप्स बता करके किसी भी चीज का फिर हम छोड़ते हैं। अगला सवाल है कि इनमें से कौन सा प्रोसेस नहीं, अब देखो जो नहीं वाले सवाल होते हैं चाहे इजी हो पर वो आते डिफिकल्ट की कैटेगरी में है, ठीक है। तो नहीं, क्या नहीं करता है, कौन सी प्रक्रिया अधिगम के दौरान योगदान नहीं करती है, क्या हेल्प नहीं करेगा। तो अब देखो ऑप्शंस पढ़ना शुरू करते हैं कि क्या हेल्प नहीं करेगा। कैटेगराइजेशन, कैटेगरी तो बनाते हैं हम, वर्गीकरण करते हैं। ऑर्गेनाइजेशन, पियाजे को पढ़ा है तो पता ही होगा हम लोगों को क्या कि पियाजे ने साफ सीधे बता रखा है कि ऑर्गेनाइजेशन जरूरी है। कंसेप्चुअलाइजेशन, जहाँ पे हम कंसेप्चुअल क्लैरिटी रख रहे हैं, कंसेप्चुअलाइज कर रहे हैं पूरे चैप्टर को, तो बचा क्या, डी कॉन्टेक्चुअलाइजेशन। किसी भी चीज से गैर प्रासंगिकता नहीं होनी चाहिए। अब जैसे कि मैं पढ़ा रही हूँ आप लोगों को ज्योग्राफी, ठीक है, और ज्योग्राफी पढ़ाते पढ़ाते I just switch to math, math पढ़ाने लगी और मैथ के कॉन्सेप्ट जो ज्योग्राफी को लगते हैं वो नहीं पढ़ा रही हूँ, वैसे कॉन्सेप्ट पढ़ा रही हूँ जो जिनका ज्योग्राफी से कोई लेना देना नहीं है। तो डी कॉन्टेक्स्ट नहीं करना होता और इसके कई सारे एग्जाम्पल्स उदाहरण आप देख भी सकते हैं। ना नेक्स्ट क्वेश्चन इज अबाउट कि बच्चों में अगर हमें प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स इनकलकेट करना है कि बच्चे प्रॉब्लम सॉल्व करने लगें तो क्या करने की जरूरत है। अगर हम रेडीमेड ऑप्शंस दे देंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चों में प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स तो नहीं आएगी, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। डिस्करेज कर दें इंडिपेंडेंट थिंकिंग को, अगर वो स्वतंत्र तरीके से सोच पाते हैं इस चीज को अगर डिस्करेज कर देंगे तो बच्चे अगेन नहीं आगे बढ़ पाएंगे। फिर encourage them to avoid difficult problem, तो डिफिकल्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा कौन, उनके लेवल पे भी डिफिकल्टीज अलग-अलग बच्चों के लेवल पे अलग-अलग आएंगी, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो आंसर क्या हुआ, giving them opportunities to brainstorm. और ब्रेन स्टॉर्मिंग जैसा एक वर्ड है, जिस प्रकार का ये वर्ड है वो प्रॉब्लम सॉल्विंग के साथ सबसे सटीक बैठता है, तो ये वाला आंसर होगा। नेक्स्ट इज की एक्सपीरियंशियल लर्निंग, एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस माने अनुभव, अनुभव लर्निंग, जो अनुभवात्मक लर्निंग है, अधिगम है, वो किस पर बल देता है, स्ट्रेसेस ऑन किस चीज पे। तो देखो यहाँ पे क्या है, learning as a product rather than process. तो लर्निंग का हमें पत-, पहले से पता है कि वो क्या है, प्रोसेस पे ज्यादा हम इन्फ्लुएंस करते हैं।
क्रिटिकल रिफ्लेक्शन ओके ये एक अच्छा ऑप्शन हमें मिल गया, लेकिन इससे भी अच्छा कुछ हो सकता है क्या? जरा दोनों ऑप्शन चेक करते हैं। कंट्रोल देखो जैसे ही कंट्रोल आ गया मतलब क्या? ये गायब नहीं होगा। एंड रीइंफोर्समेंट और इन लर्निंग लर्निंग में हम पुनर्बलन करते हैं तो बिहेवियरिज्म का पार्ट है और बिहेवियरिज्म लर्निंग में आज के टाइम पे हम इंक्लूड नहीं करते रादर कंस्ट्रक्टिविज्म करते हैं। तो सही ऑप्शन क्या होगा? Option number two that would be importance of critical reflection अगला सवाल क्या कहता है जी हमसे? अगला सवाल एजर्शन रीजन का फिर से आ गया, जो ये कह रहा है कि teacher should create a meaningful environment meaningful environment करना चाहिए ताकि बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट करें और सारे बच्चों को इंगेज किया जा सके। टीचर को ऐसा करना चाहिए। All children are intrinsically motivated to learn and capable in learning सारे बच्चे इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड होते हैं और वो लर्निंग के लिए तैयार होते हैं। तो और टीचर को क्या करना है कि टीचर को मीनिंगफुल इन्वायरमेंट देना है जिससे कि सारा बच्चा पार्टिसिपेट करे और लर्न कर पाए। तो नॉर्मली नेचुरली तो हम यही मान के चलते हैं ना कि सारे बच्चे लर्निंग के लिए तैयार होते हैं, हमें बस उनको लर्निंग इन्वायरमेंट देने की ज़रूरत होती है। राइट तो एजर्शन और रीजन दोनों ही सही है तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Both assertion and reason are right and reason is correct explanation of assertion next question is Lev Vygotsky देखो इस बार लेव वाइगॉट्स्की से कई सारे सवाल दिए हुए हैं। देखते हैं। लेव वाइगॉट्स्की के अनुसार क्या वो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है डेवलपमेंट में कंसेप्चुअल एबिलिटीज अमंग चिल्ड्रन क्या चीज़ हो सकता है? तो देखो स्टैंडर्डाइज जैसे वर्ड आ गया मतलब कि ये नहीं होगा। आइसोलेशन की तो बात की ही नहीं, उन्होंने तो सोसाइटी के साथ मिलकर रहने की बात की। टेंजिबल रिवॉर्ड्स ऐसे रिवॉर्ड जो कि जिसको टच करके बच्चा समझ सके, सीख सके। तो रिवॉर्ड्स के बारे में हम बात नहीं करते तो बचा क्या? दैट इज़ सहकर्मी सहयोग that is peer collaboration peer collaboration would be correct answer अब वाइगॉट्स्की की थियरी के अनुसार अगला प्रश्न है कि इनर स्पीच क्या होता है? तो देखो वीडियोस लेक्चर में जो आरंभ सीरीज़ के वीडियोस हैं, उसमें कई बार इस चीज़ को बार बार हाईलाइट किया गया है कि इनर स्पीच जो होता है, वो अपने थॉट्स को, अपने प्रोसेसेस को रेगुलेट करने का, माइंड करने का तरीका है कि हम किस प्रकार खुद को कंट्रोल करते हैं। बिहेवियर कंट्रोल में वो हेल्प करता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का तो डायरेक्ट आंसर हो गया। डायरेक्ट तो सभी के हैं, खैर। अगली, अगला सवाल है कि एक चार साल की बच्ची है अर्पणा, जो कि बटन को समझ रही है, कोई भी बटन है, उसको समझ रही है कि बटन ज़िंदा है, अपने शर्ट के बटन्स को वो समझ रही है कि ज़िंदा है। तो जीन पियाजे के अकॉर्डिंग उसकी जो थिंकिंग है वो कौन से लेवल पे है? तो उसकी थिंकिंग एनिमिस्टिक थिंकिंग है, जीववादी चिंतन। जिन्होंने थोड़ा भी हिंदी पढ़ा होगा उनको समझ में आ गया होगा जीववादी। और पियाजे ने जीववादी के बारे में बता रखा है कि टेबल ने मुझे मारा, गुड़िया को मेरे खाना दो, उसको भूख लगी है। इस प्रकार के बच्चे बहुत ज्यादा स्टेटमेंट यूज करते हैं जब वो एक पर्टिकुलर स्टेज में होते हैं। कमेंट्स में बताना वो कौन सा स्टेज है जिसमें बच्चे इस प्रकार का बिहेवियर शो करते हैं।
अगला सवाल, खैर उसकी तरफ बढ़ते हैं। देखो सोशलाइजेशन की एजेंसीज के ऊपर है कि प्रीडोमिनेंटली इंपॉर्टेंट है, प्रीडोमिनेंटली इंपॉर्टेंट है, प्रमुख रूप से इन्फेंसी में बहुत जरूरी है। तो क्या ये इन्फेंसी की वजह समझ में आ गया कि प्राइमरी के बारे में बात हो रही है? एग्जैक्टली, ये प्राइमरी के बारे में बात हो रही है। तो देखो माध्यमिक, माध्यमिक, तृतीयक, और पहला ही मिल गया हमें, चौथा वाला मिल गया प्राइमरी। तो नहीं भी आ रहा है फिर भी अगर थोड़ा सा भी आता है तो आंसर तक आप पहुंच गए, दैट वुड बी प्राइमरी। और जो सेकेंडरी एजेंसीज होती हैं वो लेटर चाइल्डहुड में हमारे इंपॉर्टेंट होती हैं। तो इस प्रकार फोर्थ ऑप्शन हो गया आंसर। अगली बारी है लेव वाइगॉट्स्की से समझने की। अगेन सवाल है कि लेव वाइगॉट्स्की के अनुसार क्या होता है लैंग्वेज डेवलपमेंट और कॉग्निटिव डेवलपमेंट में। According to Lev Vygotsky, language development facilitates cognitive development. Language development ही संज्ञानात्मक विकास को बढ़िया तरीके से सुगम बनाता है, क्योंकि हम समझेंगे कब, जब हमारे पास भाषा का विकास होगा तभी हम समझ सकते हैं। तो इन्होंने बता तो रखा था कि डेवलपमेंट जो है वो इम्पॉर्टेंट है, हम लर्न करते हैं डेवलप करते हैं, हम लर्न करते हैं डेवलप करते हैं, इस प्रकार चलते रहता है। देखो जी, अगला सवाल है लॉरेंस कोलबर्ग से, जिन्होंने मोरल डेवलपमेंट की थियरी दी। अब देखो बच्चा क्या कह रहा है कि मोरल रीजनिंग दे रहा है कि बच्चे का ये मानना है कि सोसाइटी के अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए और अच्छे तौर तरीकों के अनुसार हमारा व्यवहार होना चाहिए। तो बच्चा क्या कह रहा है कि people should live up to the expectation of society, society के अनुसार रहना चाहिए और उसी के अनुसार अच्छा हमें बिहेव करना चाहिए। तो ये कौन सा लेवल हो सकता है? तो ये है कन्वेंशनल लेवल, जहाँ पे कन्वेंशंस के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं। अगला सवाल फिर से आ गया हमारा लेव वाइगॉट्स्की से, जो ये कह रहे हैं कि interaction with more knowledgeable other, जिनको हम एमकेओ कह रहे हैं, लाइक जो भी तुमसे ज्यादा जान रहे हैं, लाइक पीयर, टीचर्स, कोई भी है जो इंपॉर्टेंट है, जो सपोर्ट और गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हैं तुमको लर्नर्स को, किस चीज के लिए, तो वो अंडरस्टैंडिंग और स्किल डेवलपमेंट के लिए। तो सोशल इंटरेक्शन रीजन बता रखा है कि की कंपोनेंट है लर्निंग और डेवलपमेंट के लिए। दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं और दोनों करेक्ट एक्सप्लेनेशन और आंसर है। तो option number four is correct answer. Next सवाल है कि main goal for assessment, main goal of assessment for learning, assessment for learning का क्या गोल हो सकता है? तो पहली चीज देखो, कंपेयर स्टूडेंट, कंपेयर हम करते नहीं है तो ये आंसर गलत हो गया, ठीक है। To provide feedback to student that can be use to improve their learning, इसको सोचा जा सकता है। To identify student who can be categorised as slow learners, हम कैटेगराइज नहीं करते हैं। और इवैल्यूएट करना कि स्टूडेंट की परफॉर्मेंस और असाइन ग्रेड सही था या नहीं, तो फिर वो असेसमेंट फॉर लर्निंग कैसे हुआ? तो आंसर क्या निकल के आया, ऑप्शन नंबर टू, कि विद्यार्थियों को प्रतिपुष्ट प्रदान करना, प्रतिपुष्टि प्रदान करना जिससे कि उनका उपयोग किया जा सके, बेसिकली फीडबैक देना और उन फीडबैक के ऊपर काम किया जा सके ताकि बच्चा और अच्छा कर सके। अगला सवाल है कि किस स्टेज में, किस उम्र में, किस अवस्था में जो बच्चे होते हैं वो वर्ड, वर्ड्स, वर्ड प्ले करते हैं, लाइक जोक्स और रिडल्स, इन सब में वो करना शुरू करते हैं। तो देखो वर्ड प्ले यानी बच्चा शब्दों का खेल कर रहा है, शब्दों से खेल रहा है तो वो किस स्टेज में हो सकता है? And the correct answer is seven year को हम मार्क करेंगे। और ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि देखो, यहाँ पे कई सारे टर्मिनोलॉजीज का इस्तेमाल किया है। जोक्स रिडल वर्ड प्ले शब्दों वाला खेल भी जोक भी चल रहा है, पहेलियाँ चल रही हैं। तो वो बच्चे को समझने में शुरुआत पहले से तीन से चार साल के बीच में शुरू हो जाता है, पर बहुत अच्छे से, अच्छे तरीके से खेलने में इंजॉय करने में इनको सात साल की उम्र सही आंसर मार्क कर दी जाएगी। Now again moral development से क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बारी क्लियरली क्लासेस में हमने रिपीटेडली डिस्कस किया है कि कैरल गिलिगन को ध्यान रखना, क्योंकि एक ही था, एक ही पूरा डेवलपमेंटल थ्योरी में कोई ऐसा थ्योरी था जिसमें कि किसी और साइकोलॉजिस्ट ने क्रिटिसाइज किया था और वो थी कोलबर्ग की थ्योरी और जो कैरल गिलिगन ने लगाया था इनके ऊपर इल्ज़ाम की प्रॉपर इल्ज़ाम लगाया था क्रिटिसाइज ही नहीं किया था, इल्ज़ाम भी लगाया था कि भाई क्या कर रहे हैं ये। तो कोलबर्ग ने क्या किया था कि सारे के सारे सैंपल में मेल को ही रखा था, फीमेल को रखा ही नहीं था। तो इन्होंने क्या बोला कि आपने एक फेमिनिस्ट जो फेमिनिन पर्सपेक्टिव है उसको नारीवादी दृष्टिकोण से आपने मोरल डेवलपमेंट को देखा ही नहीं है। तो देखा ही नहीं तो जहाँ पे लव, केयर, रिस्पेक्ट और ऐसी वाली चीज़ों का जो जिनको हम थोड़ी कोमल भावनाएँ कहते हैं उनके बारे में आपने बात ही नहीं की है, तो मोरालिटी इन सारी चीज़ों से डेवलप होती है। तो क्या पता वो जो हाइंस डायलेमा है उसका आंसर कुछ और निकल के आता, तो फिर आपको पता ही नहीं है। तो ये क्रिटिसाइज मोरल डेवलपमेंट किस बेसिस पे किया, तो ये फ्रॉम अ फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव, नारीवादी दृष्टिकोण से इन्होंने क्रिटिसाइज किया था और बहुत ही सही स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म था। नाउ नेक्स्ट सवाल जीन पियाजे से है, जिसमें कि वो ये पूछ रहे हैं कि प्री ऑपरेशनल थॉट बच्चे का चल रहा है और इसको कैरेक्टराइज, मतलब इसमें एक मुख्य कारण, मुख्य विशेषता क्या है जहां पे कि बच्चे की टेंडेंसी होती है कि वो एक बार में किसी एक चीज को ही फोकस करता है, तो उसको हम कहते हैं सेंट्रेशन, एक बार में केंद्रीयन, कि एक बार में किसी एक ही चीज को वो गौर से निहार रहा है, कर रहा है, कोई भी काम कर रहा है वो एक बार में ही कर पाएगा। अब जैसे देखो कि बच्चा अगर लिख रहा है तो या तो वो लिखेगा ही या तो वो बोलेगा ही। अगर वो लिखने लगा है तो वो बोलना बंद कर देगा, अगर वो बोलने लगा है तो लिखना बंद कर देगा। तो ये प्री ऑपरेशनल स्टेज की पहचानने का एक तरीका है। अगला सवाल है जी कि the approach to educating gifted children. अब गिफ्टेड चिल्ड्रन को पढ़ाना है जिससे उनको करिकुलम के थ्रू बहुत तेजी से मूव कराना है, बिकॉज वो गिफ्टेड हैं तो वो बहुत तेजी से कर रहे हैं। तो इस प्रोसेस को इज नोन एज, इस अप्रोच को हम क्या बोलेंगे, तो इस अप्रोच को हम एक्सेलरेशन बोलेंगे, क्योंकि हमने क्या किया, तेजी से कर दिया। इनरिचमेंट हम तब करते जब यहाँ पे ये सवाल में ये बोलता कि हम करिकुलम के अलावा एक्स्ट्रा बच्चे को काम करवा रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा चीजें करवा रहे हैं, तब इसको हम इनरिचमेंट कहते हैं। आप इनरिचमेंट में और एक्सेलरेशन में कंफ्यूज हो सकते हो। इनरिचमेंट इसका आंसर इसीलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे एक्स्ट्रा काम नहीं दिया हुआ है करने के लिए।
Now next is dysgraphia. As जिन बच्चों ने लास्ट मोमेंट पे वीडियोस देखे होंगे उसमें मैंने रिपीटेडली बोला था डिस्ग्राफिया, डिसलेक्सिया पक्के तौर पे पढ़ के जाना और डिस्कैलकुलिया, इन तीनों से सवाल बनते हैं। देखो डिस्ग्राफिया से बना हुआ है कि डिस्ग्राफिया क्या है। तो पहली चीज लोकोमोटर डिसेबिलिटी तो नहीं है, ये तो ऑप्शन ऐसे ही गायब हो गया। स्पीच डिसऑर्डर नहीं है, ऑप्शन गायब हो गया। बचता है हमारे पास वन और टू कंसीडर करने के लिए। तो ये क्या कह रहा है कि मनोवैज्ञानिक विकार है, ये विकार है, कोई प्रॉब्लम है, मान लेते हैं यहाँ तक सही चल रहा है। फिर उसके बाद क्या है, lack of attention and impulsive behaviour, ये होता है एडीएचडी में और ऑटिज्म में। एडीएचडी में तो थोड़ा कम हो जाए, लेकिन ऑटिज्म में इंपल्सिव बिहेवियर थोड़ा ज्यादा होता है और अटेंशन स्पैन भी बहुत ही कम होता है। तो ये थोड़ा सा मिला जुला हुआ सा है। देखो एग्जैक्टली हम नहीं इसको बोल सकते हैं कि ये एडीएचडी में ही आता है और ये ऑटिज्म में ही आता है, दोनों का मिला जुला हुआ है। तो ऑब्वियस सी बात है कि ऑप्शन वन तो होगा नहीं, तो option two is correct answer, जिसमें ये बताया जा रहा है कि ये एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिससे कि हमें लेटर्स लिखने में और बनाने में प्रॉब्लम होती है, फॉर्मेशंस में, लेटर फॉर्मेशन में, शेप फॉर्मेशन में प्रॉब्लम आती है। अगला सवाल है कि कोई शिक्षक जो इंक्लूसिव क्लासरूम बनाना चाहता है और चाह रहे हैं कि वो उसी में इंक्लूसिव क्लासरूम्स रखें, तो उनको क्या करना चाहिए, क्या-क्या चीजें होंगी सही। तो एक करिकुलम एडेप्टेशन होना चाहिए, सही बात है। इनकॉर्पोरेट डाइवर्स पर्सपेक्टिव, गुड, ये भी होना चाहिए। अपने खुद के बायसेस को ध्यान रखना चाहिए कि वो अपने टीचर को अपने जो पूर्वाग्रह है उनसे उनको दूर रहना चाहिए और डाइवर्सिटी को ऑब्स्टेकल देखना चाहिए। ये तो बिल्कुल गलत है, अभी हमने ऊपर वाले सवाल में भी किया है। तो देखो सही कौन कौन सा हो गया, वन टू थ्री। तो अब देख लेते हैं वन टू थ्री कहाँ पे है, ये रहा चौथा ऑप्शन। तो ये वन टू थ्री सही हो गया। अब बात आती है हावर्ड गार्डनर की। देखो क्लासेस में कई बारी हमने बैच में डिस्कस किया था कि हावर्ड गार्डनर से रिलेटेड एक सवाल बनता है जहाँ पे कि वो प्रोफेशन आता है और प्रोफेशन से मैच करना होता है इंटेलिजेंस टाइप, और ये बिल्कुल वैसा ही सवाल आया है। लेकिन काफी इजी सवाल है कि कोई फिलोसोफर है तो उसके पास कैसी इंटेलिजेंस होगी और कोई स्कल्प्टर है यानी मूर्तिकार है उसके पास कैसी बुद्धि होगी। तो देखो जो मूर्तिकार है उसके दिमाग में मूर्ति पहले बनती है कि उसको कैसे मूर्ति गढ़नी है, कैसे मूर्ति बनानी है। तो उसके पास, स्कल्प्टर के पास कौन सा इंटेलिजेंस होगा, स्पेशियल इंटेलिजेंस होगा, स्पेशियल, या फिर इसको हम बोलते हैं दिक्स्थान। दिक्स्थान दिमाग में पहले से क्लियर हो जाना कि क्या कहाँ पे बनना चाहिए। ये इंपॉर्टेंस ज्यादा, मतलब ये इंटेलिजेंस ज्यादा होती तो फिलोसोफर के पास कौन सी होगी, तो इंटरपर्सनल लेवल ऑफ इंटेलिजेंस ज्यादा होगी। तो इंटरपर्सनल, सॉरी इंट्रापर्सनल, फिलोसोफर है वो दर्शनार्थी है, दर्शन शास्त्र पढ़ता है, पढ़ाता है, तो वो इंट्रापर्सनल के बारे में ज्यादा अच्छे से जानेगा, वो खुद के बारे में ज्यादा अच्छे से जानेंगे, और जो मूर्तिकार होंगे उनके पास स्पेशल इंटेलिजेंस होगा। ये थोड़ा ढंग का क्वेश्चन था। नाउ नेक्स्ट सवाल क्या है कि ऑटिज्म, Which of the following is typical characteristic of students having autism? किन के पास, किन स्टूडेंट्स के पास ऑटिज्म होगा? तो देखो, जिन बच्चों को ऑटिज्म होता है उनमें हाई कम्युनिकेशन नहीं होता, ये गलत हो गया। रिपीटेटिव एंड रिअकरिंग बिहेवियर, ये सही आंसर है। वो रिपीट करते हैं बातों को, काम को, उनको मना करो फिर भी वो वही काम करते हैं, चुप रहते हैं, थोड़ा सा सोसाइटी से दूर भागते हैं, इमोशनली वो थोड़े से होते हैं कि वो इमोशनली वो थोड़े स्टंटेड होते हैं, एज इन कि तुरंत से अपने इमोशंस बाहर नहीं ला पाते। लेकिन उन इमोशंस में दो इमोशन है जो बहुत तेजी से बाहर आता है, वो है इरिटेशन और एंगर। ये दोनों चीजें बच्चे, ये ऑटिस्टिक बच्चे ज्यादा शो करते हैं। नेक्स्ट इज कि इनमें से कौन सा ग्रॉस मोटर स्किल है, तो ग्रॉस मोटर स्किल के बारे में ध्यान रखना जिसमें कि लार्जर मसल्स काम करती हैं हमारी, लार्जर मसल्स काम कर रही हैं, तो ऑप्शंस चेक करना शुरू करते हैं। Cutting along the outline of big rectangle on the paper, paper पे एक बड़ा रेक्टेंगल बना हुआ है, इसको हम काट रहे हैं, तो इसमें बहुत ध्यान से करने की जरूरत है, तो अगेन ये ऑप्शन नहीं होगा। निटिंग, स्वेटर बुनना या किसी भी चीज की बुनाई करना, तो उसमें भी बहुत ध्यान की जरूरत है, तो ये नहीं होगा। और फिर cutting the circle, circular outline, अब सर्कल बना हुआ है इसको कट करना, तो इसमें भी अगेन बहुत ध्यान की जरूरत है। तो कौन सा रह गया जिसमें लार्जर मसल्स यूज कर रहे हैं? तैरना, स्विमिंग, इसमें सबसे ज्यादा लार्जर मसल्स यूज हो रहे हैं, ठीक है, तो आंसर क्या होगा? तैरना। अगला सवाल है, देखो ग्रोथ और डेवलपमेंट से है कि फिजिकल ग्रोथ और डेवलपमेंट कौन सा प्रिंसिपल फॉलो करता है। तो यहाँ पे देखो क्या करता है, तो डिफ्रेंशिएशन सिंपल टू कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लेक्स टू सिंपल, पहले डिफ्रेंशिएट होता है फिर इंटीग्रेट होता है, ये कौन सा, ये और ये कौन सा फॉलो कर रहा है, इंटीग्रेशन या डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन या इंटीग्रेशन कौन सा कर रहा है। <coughs> तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे सबसे पहले विकास होता है टॉप टू डाउन और फिर प्रॉक्सिमो डिस्टल होता है, तो सिफेलोकॉडल एंड प्रॉक्सिमो डिस्टल ये आएगा, cephalocaudal and proximal, proximo distal principle of development. Physical growth, physical growth development का एक पार्ट है, तो डेवलपमेंट का वो पार्ट जो फिजिकल ग्रोथ से, अ, बहुत ज्यादा ही नजदीकी एसोसिएशन में रह रहा है, वो कौन सा चीज इनमें से कौन से सिद्धांत का पालन कर रहा है, तो उसमें डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन की जरूरत ही नहीं है। और प्रॉक्सिमो डिस्टल टॉप टू डाउन नहीं होता, प्रॉक्सिमो डिस्टल होता है नजदीक से दूर वाला, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सही ऑप्शन हो गया चौथा नंबर। अब जी अगला सवाल है कि इन अर्ली चाइल्डहुड ग्रोथ कैसा होता है और थिंकिंग कैसी होती है। ये सवाल वाकई अभी तक का सबसे बढ़िया सवाल है। तो अब इसको देखो और थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग सकता है हम लोगों को समझने में। शुरू करते हैं कि अर्ली चाइल्डहुड में जो ग्रोथ है कैसा होता है, तो इन्फेंसी से कंपेयर करें तो कम होता है। इन्फेंट्स जो होते हैं, छोटे नवजात शिशु होते हैं, उनमें बहुत तेजी से डेवलपमेंट होता है, ठीक है, तो उनसे तो इनमें कम रहेगा। और इनकी सोच कैसी होगी, तो इनकी सोच थोड़ी मैं, मेरा मेरा खिलौना, मेरी मम्मी तो ईगोसेंट्रिसिज्म की तरफ़ बढ़ेंगे। पर मिडिल चाइल्डहुड में क्या होगा? और मिडिल चाइल्डहुड में ग्रोथ जो होगा, इन्फेंसी और अर्ली चाइल्डहुड की तुलना में स्टडी हो जाएगा। थोड़ा सा रुकने लगेगा सम what study हो जाएगा। स्टडी भी नहीं, हम कहेंगे इसको स्लो बोलेंगे। अगर बढ़िया सही तरीके से समझा जाए तो इसको हम स्लो बोलेंगे कि ये एकदम स्लो हो जाएगा और थिंकिंग क्या हो जाएगा? लॉजिकल। तो अब ऑप्शन देख लेते हैं कि लॉजिकल थिंकिंग वाला कौन सा बन रहा है। तो लॉजिकल थिंकिंग थ्री और फोर बन रहा है। अब इसमें देख लेते हैं, पहला वाला स्लो है और ये स्टडी है। तो पहला वाला धीमे है लेकिन ये कुछ हद तक स्थिर है, स्थिरता से अब चल रहा है, somewhat egocentric and steady and logical. यहाँ पर देखो ये चीज तो समझ में आ गई कि लॉजिकल होगा और स्टडी होगा, लेकिन अब यहाँ पे ग्रोथ के बारे में सोचने की जरूरत है। और ये एक अभी इस पेपर का सबसे डिफिकल्ट सवाल है अभी तक में। नाउ तो इसका आंसर टैली करना हो सकता है, मे बी जो मेन आंसर शीट आए उसमें कुछ अलग हो सकता है आंसर, लेकिन थ्री और फोर में से ही कोई आंसर होने वाला है। अभी के लिए फिलहाल के लिए हम आंसर थ्री मान के चलेंगे कि ईगोसेंट्रिक होता है और धीमे होता है और स्थिर हो जाता है मिडिल चाइल्डहुड में आते आते। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है जहां पे कि रिफ्लेक्शन की जरूरत है, बच्चों को अपनी सोच के ऊपर विचार करने की जरूरत है कि उनकी सोच कैसी चल रही है। तो जब भी सवाल व्हाट से आएगा, ब्लूम्स टेक्सोनॉमी को याद करो, ये डायरेक्ट है, तो ये तो दोनों ऑप्शन में नहीं होगा। हाउ और वाई वाले प्रश्न हमें ऐसे सार बनाते हैं जहां पे कि रिफ्लेक्शन हो। अब दोनों प्रश्न को पढ़ लेते हैं। How do you change verb, अब देखो डायरेक्ट सवाल आ गया, how do you change verb to present tense, तो ये अगेन नहीं होगा, इसमें कुछ क्रिटिकल थिंकिंग और अपने सोच के ऊपर विचार करने की जरूरत नहीं है। तो आंसर क्या हो गया, फर्स्ट आप रूपी, ऑप्शन नहीं भी पड़ा फिर भी फर्स्ट आंसर हो गया। कैसे हो गया, क्योंकि how has your thinking about the use of verbs changed, कैसे शुरुआत में जो तुमने पढ़ना शुरू किया था और अभी जो तुम पढ़ रहे हो उसमें कैसे अंतर आया है। तो बच्चा अब अपनी सोच के ऊपर सोचेगा, विचार करेगा कि कैसे कैसे चीजें बदली हैं। ना ये सवाल भी अगेन बहुत अच्छा सवाल है, अभी तक के सीटेट के ये पेपर का बहुत अच्छा सवाल है, ये मुझे नजर आ रहा है जो कि इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है इंटरनल एट्रीब्यूशन फॉर फेलियर, कि एक आरोपण, दोषारोपण हम कहते हैं ना, वैसे ही आरोपण का इंटरनल कि हम खुद को समझा रहे हैं, खुद को रीजन दे रहे हैं कि हम फेल क्यों हुए, इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है। तो देखो I fail test because my friends, again बाहर चला गया, एक्सटर्नल हो गया, तो ये ऑप्शन से बाहर हो गया। I didn't score good marks because teacher was biased, teacher biased थे, टीचर ही पक्षपाती थे, तो अगेन ये भी नहीं होगा। टीचर ने, teacher is tough grader, teacher को खुश करना बहुत मुश्किल है, इस वजह से आ, मैंने अच्छे स्कोर नहीं किए, अगेन ये बाहर चला गया। तो फिर ऑप्शन आंसर क्या बनेगा, I failed the test because I didn't study enough.
ये बहुत ही गट्स चाहिए लोगों को समझने के लिए कि मैंने ये एग्ज़ाम फेल इसलिए किया क्योंकि मैं पढ़ नहीं पाई थी या पाया था। रोज दिन क्लासेस हो रही थी पर मैं नहीं क्लासेस को इग्नोर कर दिया, अटेंड नहीं किया, जिसकी वजह से मेरे नंबर कम आए हैं। एंड लास्ट सवाल एजर्शन रीजन का। हमने एजर्शन रीजन से शुरू किया, एजर्शन रीजन पे खत्म कर रहे हैं, बढ़िया है। जेंडर से देखो सवाल है तो सवाल एजर्शन रीजन से क्या बन रहा है कि एट वेरी अर्ली स्टेज, बहुत ही कम उम्र में लड़कियाँ जो हैं बहुत सारे कल्चर की अक्रॉस वर्ल्ड चुन लेती हैं डॉल्स एज टॉयज, खिलौना, और लड़के कार से खेलना पसंद करते हैं। और रीजन क्या दे रखा है इस कथन का कि जो बच्चे हैं वो ऑर्गेनाइज करते हैं इंफॉर्मेशन को about what is considered appropriate for a boy और a girl on the basis of what a particular culture expect and behave accordingly. यहाँ पे क्या दे रहा है, एट अर्ली स्टेज, बहुत ही कम उम्र में अप्लाई कर लेते हैं, तो ये तो फॉल्स हो गया, बहुत ही कम उम्र में नहीं करते, रेदर ये लेट चाइल्डहुड के बाद धीरे धीरे उनको चीजें समझ में आने लगती हैं, ठीक है। और हम कह सकते हैं ये कि 10-11 साल के बाद ये चीज क्लियर होती है बच्चों को, तो ये ज्यादा अच्छा स्टेटमेंट होगा, क्योंकि जैसे जैसे प्यूबर्टी को हिट करते हैं वैसे वैसे उनको ये चीज समझ आने लगती है, अपने अकॉर्डिंग टॉयज चुनने लगते हैं। और रीजन तो बिल्कुल ही वैसा दे रखा है कि जो छोटे बच्चे हैं वो बॉय और गर्ल तुरंत समझ जाते हैं, बच्चों को प्रॉपरली नहीं समझ में आता है जब तक उनको कोई अगला इंसान ना बताए, और ये चीजें प्यूबर्टी से शुरू होती हैं। तो ये एजर्शन और रीजन दोनों के दोनों गलत हैं। तो ये कुल मिला के हो गया जी हमारा सीडीपी का सारा एनालिसिस। और पेपर कुछ इस प्रकार का बना है कि अगर आपने इस पेपर में 20, कम से कम 20 या 22 नंबर तो ऑन एन एवरेज बनेगा ही बनेगा। आप 25 प्लस अगर जा रहे हो तो गुड। और ये पेपर ऐसा है जिसमें 30 आउट ऑफ 30 स्कोर किया जा सकता है, and well done if you have achieved this. और नहीं भी है फिर भी अगर 28 और 29, चलो मैं 28 मान लेती हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन ट्रिकी था, तब भी 28 क्वेश्चन इसके प्रॉपर तरीके से सॉल्व हो जाते हैं और इस पूरे चीज को सॉल्व करने में 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगता। और ये इसी प्रकार पेपर सेट भी किया है। So this was it for paper analysis for CDP paper 1. Thank you and God bless.